Hi everyone, welcome back to the video. So आज के वीडियो में बात करेंगे एक swing trading strategy की, which is called double inside bar trading strategy. Setup क्या है, कैसे आपको ट्रेड करना है, लॉजिक क्या है इसके पीछे का, स्टॉप लॉस टारगेट एंट्री आपको कैसे लेना है, रिस्क मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट कैसे करना है, plus I will provide you a screener, a chartink screener, जिसके हेल्प से ईजिली आप स्टॉक को फाइंड कर सकते हैं जिसमें वो सेटअप का फॉर्मेशन हो रहा है। So make sure to watch the video till end. सबसे पहले सेटअप को समझने की कोशिश करते हैं एंड देखते हैं उसके पीछे का लॉजिक क्या है। सेटअप देखिए दो टाइप के हो सकते हैं, ऑब्वियसली एक आपका bullish and second one will be bearish. Now तीन कैंडल की हमें यहाँ पे जरूरत पड़ेगी। अगर सेटअप बुलिश है तो पहला कैंडल आपका ग्रीन होना चाहिए, उसके अंदर एक और कैंडल एंड उसके अंदर एक और कैंडल, ये आपका डबल inside bar कैंडल हो गया, करेक्ट। सेम अगर सेटअप बेरिश है, पहली कैंडल आपका रेड होगा, उसके अंदर एक और candle and again one more. आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना है, सबसे बड़ी कैंडल जो आपकी मदर कैंडल है, इसका high should be greater than second candle high and इसका high should be greater than third candle high. Low इससे ऊपर होना चाहिए एंड लो इससे ऊपर होना चाहिए, ठीक है ना। सबसे बड़ी कैंडल आपकी ये होगी, इसके अंदर ये होगी inside bar एंड इसके अंदर आपकी ये होगी, that is second inside bar, correct. Time frame हम डेली टाइम फ्रेम यूज करने वाले हैं, वन डे ट्रेड जो करना है आपको 15 मिनट टाइम फ्रेम पे करना है, मतलब कि आपको जो इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन फाइंड करना है that will be on daily candle and जो आपका ब्रेकआउट होगा उस टाइम पे आपको वेट करना है कि 15 मिनट की कैंडल ऊपर या नीचे क्लोज होगी तो हम ट्रेड करेंगे, राइट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बस ध्यान रखनी है, अगर आपका सेटअप बुलिश है, मतलब कि जो पहली कैंडल है अगर ये ग्रीन है तो आपको ब्रेकआउट ऊपर के साइड ट्रेड करना है। सेटअप अगर बेरिश है, पहली कैंडल अगर आपकी रेड है तो इस केस में आपको ब्रेकआउट नीचे के साइड ट्रेड करना है, राइट। Now दोनों केस में आप उल्टे साइड भी ट्रेड कर सकते हैं, मतलब कि बेरिश में आपका अगर लेट से ब्रेकआउट ऊपर के साइड होता है आप ट्रेड तो कर सकते हैं, बट आपको क्वांटिटी बहुत ही कम रखनी पड़ेगी। अगर यहाँ पे आप 100 क्वांटिटी ट्रेड करते हैं then यहाँ पे आपका मे बी 30 क्वांटिटी ले सकते हैं, राइट। बट मेजरली आपको फोकस करना है जब आप इसको ट्रेड करना स्टार्ट करें, प्रैक्टिस के लिए आपको हमेशा बेरिश सेटअप में नीचे की साइड ट्रेड करना है एंड बुलिश सेटअप में आपका ऊपर की साइड ट्रेड करना है, ठीक है। सिंपल सा सेटअप है, बहुत ही सिंपल लॉजिक है। मार्केट का जो स्ट्रक्चर होता है ना, एक बार आपका एक्सपेंशन होगा, उसके बाद कुछ देर तक इसका कंसोलिडेट करता है, मतलब कि कॉन्ट्रैक्शन, एंड अगेन इसके बाद एक्सपेंड करता है ऊपर या फिर नीचे, ठीक है। मार्केट कभी भी स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करता, it has to correct and उसके बाद ये मूव करेगा। तो इस सेटअप का हमने यहाँ पे यूज किया है। ये जो बड़ी कैंडल होती है ना, इसको हम बोलते हैं एक्सपेंशन। इसके बाद इसके अंदर जो छोटी कैंडल्स बनती है इनसाइड कैंडल, ये आपका कंसोलिडेशन और कॉन्ट्रैक्शन है। सो जैसे ही ये आपका क्रॉस करता है ऊपर या फिर नीचे, एक मोमेंटम मिलता है हमें, तो सिंपली हमें उस मोमेंटम को कैप्चर करना है, सिंपल। सो I hope आपको सेटअप समझ में आ गया होगा। वन डे टाइम फ्रेम आपको यूज करना है। इसके ऊपर अगर 15 मिनट कैंडल क्लोज होगी आपको ट्रेड लेना है, इसके नीचे अगर 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो आपको ट्रेड लेना है। चलते हैं चार्टिंग के वेबसाइट पे, देखते हैं कैसे आपको स्क्रीनर को क्रिएट करना है एंड कैसे आपको स्टॉक को ट्रेड करना है। सो, ये आपके सामने मैंने चार्टिंग का वेबसाइट ओपन कर रखा है जहां पे हम स्क्रीनर क्रिएट करने वाले हैं। लॉजिक क्या है हमारा, एक हमें बड़ी कैंडल चाहिए, उसके अंदर एक छोटी कैंडल चाहिए एंड अगेन एक और छोटी कैंडल इसके अंदर चाहिए। जो बड़ी कैंडल है इसका हाई बड़ी कैंडल से कम होना चाहिए एंड अगेन जो थर्ड कैंडल इसका हाई इससे कम होना चाहिए, ठीक है। सेम आपका लो ऊपर के साइड शिफ्ट होते जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, हमने यहाँ पे पहला फिल्टर क्या लगाया, latest high should be less than one day ago का हाई। जो लेटेस्ट हाई है मतलब जो आज की कैंडल है इसका high should be less than one day ago का कैंडल का हाई, करेक्ट। Now second क्या है, वन डे एगो कैंडल का high should be less than second day ago candle का हाई। इन टोटल जो आज की कैंडल है उसका हाई कल से कम होना चाहिए, जो कल की कैंडल है उसका हाई आपका प्रीवियस डे कैंडल से कम होना चाहिए। सेम आपका लो के केस में, latest low should be greater than one day ago candle का लो, ये जो कैंडल इसका लो इससे ऊपर होना चाहिए एंड ये जो कैंडल है सेकंड कैंडल इसका लो आपका इससे ऊपर होना चाहिए, सिंपल। सो सिंपली हमने सेम लॉजिक को यहाँ पे पुट कर रखा है। यहाँ पे आपका लेटेस्ट डेली कैंडल है, अगर आप swing trading की जगह इंट्राडे ट्रेड करने वाले हैं तो आपको यहाँ पे लेटेस्ट डेली कैंडल की जगह पे 15 मिनट कैंडल को यूज करना है यहाँ पे, ओके। अगर आप इसको सेलेक्ट कर देंगे मतलब जहां जहां आपका डेली कैंडल है वहां आपको 15 मिनट कर देंगे, so it will be useful for intraday also. फिलहाल हम यहाँ पे swing trading के लिए देख रहे हैं तो लेटेस्ट डेली कैंडल का high should be less than और इक्वल टू यहाँ पे आप कर सकते हैं एंड यहाँ पे आपको प्रीवियस डे मतलब कि वन डे एगो चाहिए, लेटेस्ट की जगह पे वन डे एगो, ठीक है। Now second line क्या है हमारा, यहाँ पे लेटेस्ट की जगह पे आपको वन डे एगो करना है, वन डे एगो की जगह पे टू डे एगो करना है एंड बाकी सारी चीजें सेम रहने वाली है। नीचे की जो दो कंडीशन है ये लो के लिए एंड बिल्कुल सिमिलर है। लेटेस्ट डेली कैंडल का low should be greater than one day ago candle का लो एंड यहाँ पे आपको मैंने बता रखा है ऑलरेडी, ओके। सो इसको आप अगर रन करेंगे आपके पास यहाँ पे नीचे कुछ स्टॉक निकल के आ जाते हैं। सबसे पहला आपका टोरेंट पावर लिमिटेड, ओके, सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये आपका टोरेंट पावर का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा हुआ है। ये आपकी मदर कैंडल हो गई, उसके अंदर एक कैंडल एंड अगेन आपके यहाँ पे एक कैंडल। सो सिंपली आपको क्या करना है, जो बड़ी कैंडल इसके हाई एंड लो को मार्क करके रख लेना है। यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं एक आपको एक्सपेंशन मिली थी जो मैंने आपको लॉजिक बताया था, उसके बाद यहाँ पे कुछ दिनों से कंसोलिडेट कर रहा है, मे बी एक दिन और कंसोलिडेट कर सकता है, बट जब भी ये ऊपर के साइड ब्रेकआउट होगा अगेन आपको एक दो कैंडल की क्विक मोमेंटम मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे सिंपली मार्क करके रख लेना है लेवल्स को। Let's say high and low को यहाँ पे मार्क कर देते हैं। फिर आपको टाइम फ्रेम स्विच करके 15 मिनट में वेट करना है। जैसे ही एक कैंडल 15 मिनट के इस लेवल के ऊपर क्लोज करती है आपको एंट्री लेनी है। सिंपली आपको स्टॉप लॉस लगाना है एंड आपको टारगेट का वेट करना है। स्टॉप लॉस आपका क्या होगा, सिंपल, ये जो कैंडल है मदर कैंडल, अगर आप इसके नीचे स्टॉप लॉस डालेंगे अपना, so it will be a safe stop loss. अगर आप इसके नीचे रखेंगे ये थोड़ा रिस्की होगा, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, प्राइस ऊपर जाता है अगेन नीचे आके इसमें अगेन कंसोलिडेट करने लगता है, फिर ब्रेकआउट देता है ऊपर के साइड। तो इसमें आपको री एंट्री का थोड़ा सा देखना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए आपने यहाँ पे एंट्री ली, एक पंद्रह मिनट कैंडल यहाँ पे क्लोज करती है, आपने यहाँ पे एंट्री ले ली, बट होता क्या है, एक बार इसने फेक ब्रेकआउट दिया, अगेन इस रेंज में आके वापस यहाँ पे टाइम स्पेंड करता है, फिर से जब ब्रेकआउट देगा आपको वापस एंट्री यहाँ पे लेनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप अपने स्टॉप लॉस इसके नीचे डालते हैं, मतलब जो बड़ी कैंडल है मदर कैंडल, इसके नीचे आपका स्टॉप लॉस रहेगा तो it will be safe. Price अगर ऊपर जाके वापस नीचे भी आता है तो कुछ देर बाद कंसोलिडेट करने के बाद ऊपर निकल सकता है, ठीक है। सेकेंड स्टॉक हमारा कौन सा था, डेल्टा कॉर्प लिमिटेड। सो अगर आप यहां पे देखेंगे अगेन यहां पे सेम सेटअप है, एक बड़ी कैंडल, इसका हाई एंड इसका लो आपको मार्क करके रख लेना है, जहां भी ब्रेकआउट होगा आप ट्रेड कर सकते हैं। ग्रीन कैंडल के डायरेक्शन में ब्रेकआउट होता है मतलब ऊपर के साइड आपको बाई फुल क्वांटिटी में करना है। अगर ये नीचे के साइड ब्रेकडाउन देता है तो फिर आपको हाफ क्वांटिटी में ट्रेड करना है। सेम लॉजिक यहाँ भी है, एक यहाँ पे डायरेक्शन था ऊपर के साइड, प्राइस कुछ दिनों से यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, सो जिस साइड पे ब्रेकआउट देगा एक क्विक मोमेंटम मिलता है, ठीक है, इसको आपको कैप्चर करना है। डेली टाइम फ्रेम पे आपको ये देखना है इनसाइड कैंडल फॉर्मेशन कहाँ पे हो रहा है, फिर आपको ये दोनों लेवल मार्क करके रख लेना है, कैंडल का हाई एंड लो जो मदर कैंडल है उसका, एंड आपको फिर स्विच करके पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे जैसे ही क्लोज करेगा ऊपर या नीचे आप ट्रेड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आपका मदर कैंडल के नीचे या फिर आप इसके नीचे भी रख सकते हैं जो आपके सेकंड कैंडल है। दोनों केस में क्या डिफरेंस है, यहाँ रखना और यहाँ रखना मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। तो वो चीज़ आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, आप री एंट्री में कंफर्टेबल हैं या फिर आपको सेफ स्टॉप लॉस और बड़ा स्टॉप लॉस चाहिए। थर्ड स्टॉक हमारे पास जो है that is star.
सो अगर आप यहाँ पे देखेंगे अगेन सेम सेटअप, बड़ी कैंडल है, हाई एंड लो मार्क करके रख लेना, लेकिन इस केस में मैं आपको अवॉइड करने बोलूंगा। मदर कैंडल अगर ये कंप्लीट होती कुछ ऐसी तो डेफिनेटली आप इसका हाई एंड लो मार्क करके ट्रेड कर सकते थे जहां भी ब्रेकआउट देता है। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं it is a clear wick, ऊपर से प्राइस में रिजेक्शन है। हालांकि ये बुलिश कैंडल है बट यहाँ पे रिजेक्शन है, तो इसको मैं कंप्लीट बुलिश नहीं बोलूंगा, तो बेटर आप इसको अवॉइड कीजिए। हमारे पास अगर चार स्टॉक वहां पे फिल्टर में निकल के आते हैं तो सब में आप ट्रेड करने नहीं वाले हैं, एक बार में आपको एक या दो ट्रेड चाहिए तो इसको आप छोड़ सकते हैं, राइट। हाँ, अगर आपको कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा वहां पे दूसरा, मतलब कि सिर्फ एक स्टॉक ये निकल के आता है, तो इस केस में आप ट्रेड कर सकते हैं हाफ क्वांटिटी में या फिर स्मॉल क्वांटिटी में। फोर्थ एंड लास्ट स्टॉक हमारा फाइजर लिमिटेड। फाइजर को भी आपको अवॉइड करना पड़ेगा, रीजन आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया, यहाँ पे एक बहुत बड़ी विक है, तो इस केस में आप एक चीज कर सकते हैं, प्राइस एक्शन का थोड़ा सा हेल्प लीजिए, इसका आप लो मार्क करके रख सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे लंबी विक है नीचे के साइड, अगेन यहाँ पे एक डोजी टाइप की कैंडल है जिसमें विक काफी बड़ी है। इसका क्लियर कट मतलब है कि इसमें सेलिंग प्रेशर बहुत ज्यादा बन रहा है, लगातार यहाँ पे तीन कैंडल रेड बनी हुई है, तो बाइंग के साइड तो बिल्कुल भी नहीं। लेकिन अगर ये सेलिंग के साइड आता है, मतलब कि इसके नीचे पंद्रह मिनट की कैंडल एक क्लोज होती है, डेफिनेटली आप ट्रेड ले सकते हैं, छोटा आपका स्टॉप लॉस होगा एंड टारगेट आपका ये जो लो है इसके आसपास कहीं आपका टारगेट हो सकता है, करेक्ट। बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही इजी सेटअप है, बट अगेन जैसे हर चीज को प्रैक्टिस चाहिए होती है मास्टर करने के लिए, अगेन आपको यहाँ भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एंड एक चीज आपको हमेशा याद रखनी है, कोई भी सेटअप आपका हंड्रेड परसेंट नहीं होता है। सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट अगर आपका कोई सेटअप काम करता है तो it's more than enough to trade. आपको सिंपली अपने रिस्क रिवॉर्ड को ध्यान में रखना है। कोई भी आपका सेटअप ऐसा है जो कि सिक्सटी परसेंट काम करता है एंड रिस्क रिवॉर्ड आप one is to one point five या फिर वन इज टू टू से ज़्यादा रख रहे हैं, देन डेफिनेटली अगर सेटअप फिफ्टी परसेंट भी काम करता है ना तो you will be profitable. So properly इसको प्रैक्टिस कीजिए, definitely you will get the results. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। And that's it for today. मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then bye and thank you.